स्वागत है फ्रेंड्स आप सभी का मेरे इजी English Class में। आज मैं आप लोगों के लिए यह वीडियो लेकर आया हूँ जो प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस की है और ये present indefinite tense negative sentence की है। इसके पहले मैं अफर्मेटिव पर पढ़ा चुका हूँ, अफर्मेटिव की वीडियो एक बना चुका हूँ, नहीं प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस की अफर्मेटिव वीडियो जिसको पॉजिटिव कहते हैं वो मैं पढ़ा चुका हूँ इससे पहले वाली वीडियो में। अगर आप लोगों ने अभी उसको नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ पहले उस वीडियो को पढ़ लीजिए, उसके बाद में इसको पढ़ना शुरू करिए। यह प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस की निगेटिव सेंटेंस की वीडियो है। देखिए ये पहचान जो है हमारी पहचान सेम वही अफर्मेटिव सेंटेंस वाली ही रहेगी, यानी जो पहचान हमारी प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस के अफर्मेटिव सेंटेंस की होती है वही पहचान हमारी निगेटिव सेंटेंस की होती है, वही इंट्रोगेटिव की होती है, सेम वही पहचान रहती है। जब टेंस बदलेगा तो पहचान बदलेगी, ठीक है। और देखिए अब इसमें हम निगेटिव सेंटेंस के बारे में बताऊंगा। देखिए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि स्ट्रक्चर देख लेते हैं कि सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद में डू या डज प्लस not, फिर उसके बाद में वर्ब की first form plus other word. यानी अदर वर्ड का मतलब ये होता है या तो फिर ऑब्जेक्ट हो सकता है या फिर कंप्लीमेंट आ सकता है। लेकिन सब्जेक्ट के बाद में डू या डज दो में से कोई एक आएगा, दोनों नहीं लगा सकते हो। अब डू आएगा या डज आएगा, देखिए फ्रेंड्स अगर हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर नंबर का होगा तो डज आएगा और सब्जेक्ट अगर हमारा प्लूरल नंबर का होगा तो डू आएगा। यानी ये सब्जेक्ट के ऊपर डिपेंड करता है, सब्जेक्ट के ऊपर निर्भर है। सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर नंबर का है तो डज का प्रयोग करेंगे और सब्जेक्ट हमारा प्लूरल नंबर का है तो डू का प्रयोग करेंगे। उसके बाद में ये सब पूरा फार्मूला उठा के रख देंगे। देखिए फ्रेंड्स आगे नंबर एक पर, जैसे कि he does not go, वह नहीं जाता है। यहाँ पर हमारा जो वह नहीं जाता है, ये सब्जेक्ट हमारा ये वह है और ये सिंगुलर है, इसके लिए ही लगाया गया है और ही सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट होने के कारण यहाँ पर डज not का प्रयोग किया गया है। फिर उसके बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग कर दिया गया है। देखिए उसके बाद में नंबर दो पर देखिए, he does not, he doesn't go. देखिए इस डज not को डजेंट भी लिख सकते हैं और he does not वह नहीं जाता है। आगे फिर देखते हैं नंबर तीन पर, they do not come, वे नहीं आते हैं। देखिए यहाँ पर दे हमारा प्लूरल नंबर का सब्जेक्ट है अर्थात बहुवचन करता है, इसलिए इसके साथ में do not का प्रयोग किया गया है और do not के बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही प्रयोग किया जाएगा। फ्रेंड्स चाहे हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर नंबर का हो या प्लूरल नंबर का हो, कर्ता चाहे हमारा एक वचन हो या बहुवचन है, लेकिन दोनों प्रकार के कर्ताओं के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही प्रयोग करेंगे। यानी सिंगुलर सब्जेक्ट प्लूरल सब्जेक्ट का इफेक्ट पड़ता है तो डू या डस के ऊपर पड़ता है, बस वर्ब के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता है इस प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस के निगेटिव सेंटेंस में। आगे देखते हैं they don't come, यानी वे नहीं आते हैं। यहाँ पर इसको do not को डोंट लिख सकते हो।
फिर आगे देखते हैं नंबर पाँच पर, you do not come, तुम नहीं आते हो। You do not come, तुम नहीं आते हो। इसको शॉर्टकट में बना सकते हो you don't come, तुम नहीं आते हो, यानी do not को डोंट कह सकते हो। फिर आगे देखते हैं नंबर सात पर, the boys do not play cricket, लड़के मैच नहीं खेलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस सेंटेंस में हमारा जो सब्जेक्ट है the boys, यानी प्लूरल नंबर का सब्जेक्ट है, बहुवचन करता है, इसलिए बहुवचन करता होने के कारण यहाँ पर do not का प्रयोग किया गया है। अगर यहाँ पर हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट होता तो डज not का प्रयोग किया जाता। अब आगे देख लेते हैं एग्जाम्पल में, देखिए the boy does not play cricket, लड़का मैच नहीं खेलता है। देखिए इस दोनों में और इसमें सात नंबर वाले में और आठ नंबर वाले में देखिए ज़रा, यहाँ पर सब्जेक्ट हमारा प्लूरल नंबर का है इसलिए do not का प्रयोग किया गया है, और यहाँ पर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर नंबर का है इसलिए डज not का प्रयोग किया गया है। यहाँ पर do not है, यहाँ पर डज not है। कारण यह है कि यहाँ पर सिंगुलर है और यहाँ पर प्लूरल, सॉरी यहाँ पर देखिए प्लूरल नंबर का है और सिंगुलर है और यहाँ पर प्लूरल है, यहाँ पर प्लूरल नंबर है और यहाँ पर सिंगुलर नंबर है। आगे देखते हैं कि he does not laugh, वह नहीं हंसता है। देखिए फिर यहाँ पर डज not का प्रयोग इसलिए किया गया है क्योंकि सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट है, एक वचन करता है इसलिए। फिर आगे देखते हैं she does not laugh, वह नहीं हंसती है। यहाँ पर शी ये लड़की जात के लिए लगाते हैं इसलिए यहाँ पर शी लिखा गया है। अब she does not laugh, वह नहीं हंसती है। आगे देखते हैं ग्यारह, इलेवन नंबर पर, ग्यारह नंबर पर the girls do not laugh, लड़कियाँ नहीं हंसती हैं। देखिए ये गर्ल्स ये हमारा प्लूरल नंबर का सब्जेक्ट है, बहुवचन करता है, इसलिए इसके साथ में do not का प्रयोग किया गया है। और हमने पहले ही बताया है कि इस प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस के निगेटिव सेंटेंस में चाहे सिंगुलर सब्जेक्ट हो या प्लूरल सब्जेक्ट हो, दोनों प्रकार के कर्ताओं के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही प्रयोग किया जाएगा। सिर्फ इफेक्ट पड़ता है तो डू या डज के ऊपर पड़ता है बस। उसके बाद में लड़कियां नहीं हंसती हैं, नहीं the girls do not laugh ये हो गया। अब आगे देखते हैं ट्वेल्व नंबर पर the girl does not laugh, लड़की नहीं हंसती है। देखिए अब यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट हो गया, यानी एक लड़की की बात हो रही है। यहाँ ऊपर वाले में देखिए नहीं बहुवचन ज़्यादा लड़कियों की बात हो रही थी, एक से अधिक लड़कियों की बात हो रही थी, इसलिए यहाँ पर गर्ल्स लगा है और do not लगा है। और यहाँ पर एक लड़की की बात हो रही है इसलिए डज not का प्रयोग किया गया है। लड़की नहीं हंसती है इसका मतलब है कि एक लड़की की बात हो रही है। आगे देखते हैं तेरह नंबर पर Mamta does not go to school, Mamta school नहीं जाती है। देखिए अब यहाँ पर एक लड़की की बात हो रही है, यानी ममता, ममता एक लड़की है, डज सिंगुलर सब्जेक्ट है हमारा, इसलिए डज not का प्रयोग किया गया है और उसके बाद में वर्ब की first form plus other word.
फिर उसके बाद में है चौदह नंबर पर he does not go to Lucknow every day he he does not go to Lucknow every day वह प्रतिदिन लखनऊ नहीं जाता है, या यूँ कह लीजिए कि वह रोज़ाना लखनऊ नहीं जाता है। देखिए सिंगुलर सब्जेक्ट होने के कारण, एक वचनकर्ता होने के कारण डज not का प्रयोग किया गया है। फिर आगे देखते हैं फिफ्टीन नंबर पर, अर्थात पंद्रह नंबर पर we do not play cricket now अब हम मैच नहीं खेलते हैं, अब हम मैच नहीं खेलते हैं। देखिए वी हमारा जो है ये प्लूरल नंबर का सब्जेक्ट है, इसलिए do not का प्रयोग किया गया है। इसके पहले वाली वीडियो में अफर्मेटिव, जिस सेंटेंस में मैंने अफर्मेटिव पढ़ाया है उसमें मैंने ये बताया कि आई वी यू दे ये शब्द हमारे प्लूरल नंबर के माने जाते हैं। देखिए अब आगे देखते हैं कि my brother my brother does not play cricket now, मेरा भाई अब मैच नहीं खेलता है। देखिए यहाँ पर मेरा भाई जो है my brother does not play cricket, मेरा भाई एक वचन है, इसलिए यहाँ पर डज not का प्रयोग किया गया है। देखिए फ्रेंड्स इसमें जो हमने बताया कि I we you they, I we you they ये हमारे बहुवचन माने जाते हैं, यानी जो हमारे प्लूरल नंबर हैं वो तो हाई हैं, उसके अलावा इंग्लिश ग्रामर के अंदर आई वी यू दे इन शब्दों को बहुवचन माना गया है। आगे देखते हैं फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस के अंदर सबसे पहले हम स्ट्रक्चर देख लेते हैं। डू सबसे पहले फर्स्ट टाइप। अच्छा, फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस किसे कहते हैं? देखिए इंट्रोगेटिव सेंटेंस दो प्रकार के होते हैं, एक है फर्स्ट टाइप, दूसरा होता है सेकंड टाइप। यानी फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस उस सेंटेंस को कहते हैं कि जिस क्वेश्चन का आंसर केवल यस या नो में, अर्थात हाँ या नहीं में दिया जा सकता है, जिस सवाल का जवाब हाँ या ना में दिया जा सकता हो उस सवाल को फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं। या यूँ कह लीजिए कि उस क्वेश्चन को, उस सेंटेंस को फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं, और जिस क्वेश्चन का आंसर यस या नो में नहीं दिया जा सकता है उसे सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं। अब लेकिन यहाँ पर जो बात हो रही है फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस की है, यानी डू या डज सबसे पहले रखेंगे, डू या डज, उसके बाद में सब्जेक्ट, उसके बाद में नॉट, फिर वर्ब की first form plus other word. देखिए फ्रेंड्स ये ब्रैकेट के अंदर जो नॉट लिखा हुआ है इसका मतलब होता है कि अगर इस सेंटेंस में नॉट आएगा तो यहाँ पर लिखा जाएगा, और अगर नहीं होगा तो नहीं लिखा जाएगा। देखिए क्या वह स्कूल नहीं जाता है, does he not go to school. देखिए प्लूरल नंबर का सब्जेक्ट होने के, सॉरी सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट होने के कारण डज का प्रयोग किया गया है। डू या डज, यानी अगर हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर होगा, सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट होगा, एक वचन करता होगा तो डज का प्रयोग करेंगे, और अगर प्लूरल नंबर का सब्जेक्ट होगा, बहुवचन करता होगा तो डू का प्रयोग करेंगे।
फिर उसके बाद देखते हैं क्या लड़के स्कूल नहीं जाते हैं, do the boys not go to school, क्या लड़के स्कूल नहीं जाते हैं। देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट हमारा प्लूरल नंबर का है, बहुवचन करता है, इसलिए सब्जेक्ट के पहले डू का प्रयोग किया गया है। और यह क्या है, यह फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस का वाक्य है। अब देखिए आगे फिर देखते हैं, क्या तुम लखनऊ नहीं जाते हो, do you not go to Lucknow, क्या तुम लखनऊ नहीं जाते हो। फिर आगे देखते हैं, क्या वह दिल्ली जाता है, does he go to Delhi, does he go to Delhi, क्या वह दिल्ली जाता है। फ्रेंड्स ये हमारा सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट है, एक वचन करता है, इसलिए इसके पहले डस का प्रयोग किया गया है। और ये यू हमारा प्लूरल नंबर माना जाता है, इसलिए इसके पहले डू का प्रयोग किया गया है। और ये हमारा प्लूरल नंबर का है, इसलिए इसको डू इसके पहले डू का प्रयोग किया गया है। यहाँ पर सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट, इसलिए इससे इसके पहले डस का प्रयोग किया गया है। यह फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव और सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस के बारे में फिर से समझ लीजिए कि जिस क्वेश्चन का आंसर यस या नो में दिया जा सकता हो उसे फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं, और जिस क्वेश्चन का आंसर यस या नो में नहीं दिया जा सकता है उसे हम सेकंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं। फ्रेंड्स इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं। Thanks watching for my video.